इस वीडियो में हम इन तीन क्वेश्चंस को करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 27 करते हैं। यहाँ पे हम इसको एज ऑलवेज लिखेंगे, let I equals to root sine two x cos two x. And clearly आप देख सकते हैं अगर हम साइन टू एक्स को टी पुट करेंगे तो इसका डिफ्रेंशिएशन हमारे पास अवेलेबल है। तो हम पुट करेंगे sine two x equal equals to, देखो यहाँ पे कुछ लोग टी स्क्वायर पुट करते हैं, कुछ टी पुट करते हैं, अपना अपना हिसाब है करने का। मुझे टी स्क्वायर पुट करना ज़्यादा कन्वीनियंट लगता है, इंटीग्रेशन करने में आसानी रहती है। बाकी टी पुट करने से भी आंसर आ जाएगा, ध्यान में रखना। तो ये हो जाएगा cos two x into two d x equals to two t d t. Two से टू हुआ कैंसिल, और हमें मिल गया है cos two x d x equals to t d t. तो ये हम यहाँ पे पुट कर देंगे, है ना। चलिए तो वापस लिखेंगे हम I equals to, अब because हमने sine two x t square लिया और उस पर रूट लगा है तो ये टी आ जाएगा, और ये जो cos two x d x है इसकी जगह पे आएगा टी डी टी। तो ये हो जाएगा integration t square d t. और अब इसे इंटीग्रेट करेंगे तो वेरी ईजिली हम इसको ऐसा लिख सकते हैं। और अब वापस हम टी की वैल्यू को वी विल सब्सटीट्यूट बैक. तो हम देखो sine two x t square है, बट अगर मैं केवल टी की बात करूँ तो क्या होगा, ऑफ कोर्स ये इसका स्क्वायर रूट होगा पावर हाफ। तो हमें वहाँ यहाँ पर वही हो जाएगा साइन टू एक्स की power three upon two plus c, और ये हमारा आंसर आ गया है। ठीक, क्वेश्चन नंबर 28 है और मैंने इसको ऑलरेडी इस फॉर्म में लिख दिया है, इस तरह से लिख दिया आई मीन। तो क्या पुट करके क्या यहाँ पर आएगा, देखो वन प्लस साइन एक्स को डिफ्रेंशिएट करके कॉस एक्स मिल जाता है, तो हमें पता है कि हम किस रास्ते पे चलने वाले हैं। यहाँ पर वन प्लस साइन एक्स को हम पुट करेंगे, ध्यान रखना टी स्क्वायर, टी पुट करके भी आंसर आ जाएगा, बट बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन होगी, बहुत कन्फ्यूज़न, तो बेस्ट है इसे रखना। Cos x d x equals to two t d t, ठीक है ना। और देखो कॉस एक्स डी एक्स हमारे पास है, तो आई हो जाएगा इंटीग्रेशन, और यहाँ पर देखो कॉस एक्स डी एक्स हमारे पास है, उसको चलो अब लिख देंगे one upon root one plus sine x. तो one plus sine x t square है तो इसका रूट होगा टी, तो बेसिकली ये टी है। और हमें हम कॉस एक्स डी एक्स की जगह पे क्या लिखेंगे, two t d t. T से टी कैंसिल हुआ तो ये हो जाएगा two integration one d t. One लिखो ना लिखो बात एक ही है, ये टू टी हो जाएगा, टू टी प्लस सी। और अब टी हम वापस पुट करेंगे तो c one plus sine x है टी स्क्वायर, तो टी क्या होगा, रूट one plus sine x plus c, और ये हमारा फाइनल आंसर है। ठीक, क्वेश्चन नंबर 29 है और हमने इस तरह से लिख दिया है इसे, लेट ये। अब यहाँ पर देखो किसको डिफ्रेंशिएट करके क्या आ रहा है, तो तो इस बात का ध्यान रखो, हम जानते हैं कि कॉट एक्स का इंटीग्रेशन लॉग साइन एक्स होता है, यानी अगर हम लॉग साइन एक्स को डिफ्रेंशिएट करें तो हमें कॉस कॉट एक्स मिल जाता है। तो हम लिखेंगे put log sine x equals to t, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये होगा one upon sine x into cos x d x equals to d t, और ये हो जाएगा cot x d x equals to d t, है ना। अब ये मुझे कैसे पता चला इतना कि मुझे यही लेना है, फॉर्मूले पता होने चाहिए। तो मुझे पता है कि कॉट एक्स का इंटीग्रेशन ये होता है, यानी इसका डिफ्रेंशिएशन ये होता है, तो इस तरह से। तो वापस अब हम लिखेंगे कि therefore I equals to integration, इसकी जगह पे तो टी आएगा और कॉट एक्स डी एक्स की जगह पे डी टी, तो ये हो जाएगा t square upon two plus c, and t को वापस पुट कर देंगे हम लॉग साइन एक्स इसका स्क्वायर प्लस सी, ठीक है। और ये हमारा आंसर आ चुका है। बाकी क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट चेक करें।